Hi everyone, this is Robin और मैं स्वागत करता हूँ आप सभी का फिर से एक बार Unacademy live SSC exams में। तो देखिए, ये सेशन में हम डिस्कस करेंगे एक पहली चीज़ तो हम ये जानेंगे कि Prime Numbers यानी कि अभाज्य संख्याएँ होती क्या हैं, और फिर मैं आपको बताऊंगा कि इनके बारे में जानना हमारे लिए क्यों इंपॉर्टेंट हो जाता है। एक्चुअली में इसको आप उतनी ही इंपॉर्टेंस दीजिए जैसे कि आप अपनी अर्थमेटिक और एडवांस सेक्शन पर देते हैं, क्योंकि हर जगह पर अगर आपको Prime Numbers मिल जाते हैं जिसके बारे में आपको नहीं पता है कि वो नंबर प्राइम है या नहीं, तो वहाँ पर आप बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट कर देते हैं अपनी कैलकुलेशंस में, चाहे वो आपका डीआई हो यानी कि डेटा इंटरप्रिटेशन हो या फिर वो आपका एडवांस मैथमेटिक्स हो। काफ़ी सारी कैलकुलेशंस आपने देखा होगा कि वहाँ पर काफ़ी सारी कैलकुलेशन देखने के लिए मिलती हैं। अब देखिए, उन्हीं कैलकुलेशन के आधार पर मैं आपको ये बोल सकता हूँ कि आपकी कैलकुलेशन ही आपका पेपर you know decide करती हैं कि आपका पेपर किस तरीके का रहेगा और कितना आपको फ़ायदा मिलेगा वहाँ से। तो सीधे सीधे आप ये चीज़ याद रखिए, ये चीज़ को समझिए कि इंपॉर्टेंस Prime Numbers की इतनी ज़्यादा है कि आपका एडवांस, आपका अर्थमेटिक और उसके बाद आपका डी आई, ये तीनों ही आपके इक्वल वैल्यूएबल हैं। सिर्फ इस नंबर को जानने से कि कोई नंबर को आप पता कर पाएँ कि वो प्राइम होगा या नहीं होगा। तो ये कुछ मेरे बारे में जानकारी। My name is Robin. Session को मैं स्टार्ट करूँगा। तो देखिए, how to test a number is prime, यानी कि मैं किसी नंबर को ये बात बता पाऊँ कि वो अभाज्य है या नहीं है, उससे पहले आपको थोड़ा कोशिश करनी होगी कि मैं आपको ये क्लियर कर पाऊँ कि एक्चुअल में Prime Numbers यानी कि अभाज्य संख्याएं होती क्या हैं। तो देखिए, मैं आपसे कहूँ कि कोई भी काउंटिंग नंबर, कोई भी काउंटिंग नंबर है जिसे आप काउंट कर सकते हैं, वो एक Prime Number होगा जब आप उसको बोलेंगे कि वो एक से भी डिवाइड हो जाएगा और वो खुद से भी डिवाइड हो जाएगा। आप उस नंबर को बोलते हैं क्या Prime Numbers. जैसे फॉर एन एग्जाम्पल आपका दो क्या है, Prime Number है, आपका तीन क्या है, Prime Number है, उसके बाद पाँच क्या है आपका प्राइम है, फिर सात होता है, फिर इलेवन होता है, फिर तेरह होता है, और इसी तरीके से ये आपके क्या है आगे बढ़ते चले जाते हैं। तो मैं यहाँ से आपसे ये कह पाया कि आपने Prime Number के बारे में जाना कि ऐसा कोई भी नंबर जो एक या फिर खुद से डिवाइड हो जाए वो आपका क्या हो जाएगा, वो आपका Prime Number हो जाएगा। अब ये चीज़ आपकी पहली पॉइंट होगी। अगर मैं दूसरे पॉइंट की आपसे बात करूं कि आप मुझे बताएंगे कि क्या हर Prime Number हमेशा इवन ही होते हैं या ऑड ही होते हैं, तो ऑब्वियसली मोस्ट ऑफ द लोग ये सोचते हैं कि भाई हर Prime Number आपका ऑड होता है, लेकिन दो भी इसमें शामिल होता है। तो हमेशा याद रखेंगे कि दो जो है आपका ये इवन नंबर भी है और ये एक अकेला ऐसी अभाज्य संख्या है जो हमेशा क्या होती है, इवन होती है। सो इकलौती इवन नंबर यानी कि आपकी सम संख्या वो कौन सी होती है, दो होती है। अब देखिए, इसके बाद मैं आपसे तीसरे पॉइंट की बात करूं अभाज्य संख्याओं के बारे में कि अगर आप बोलें कि कोई भी आपके पास क्या है, Prime Number है, तो Prime Number के बारे में आप एक चीज़ कह पाएंगे कि हमेशा Prime Numbers आपके एक से ज़्यादा होते हैं। अगर आपने बोल दिया कि आपके Prime Numbers एक से ज़्यादा होते हैं तो ऑब्वियसली फिर वो दो से स्टार्ट हो जाएंगे। फिर आपको दूसरी चीज़ ये पता चल जाएगी कि भाई दो भी क्या है, आपका एक Prime Number है, क्योंकि उसको डिवाइड करने वाला वो खुद है और उसके बाद वन है।
अब देखिए, इस तरीके से अगर आपने कहा कि आपके जो प्राइम नंबर हैं वो हमेशा एक से बड़े होते हैं, तो उसके बाद चौथी कंडीशन मैं यहाँ से आपसे निकाल कर बोल सकता हूँ कि एक जो है वो आपका प्राइम नंबर नहीं है। और इस तरीके से मैं आपसे ये भी बोल सकता हूँ कि अगर आपको एक क्वेश्चन पूछा जाए कि सबसे छोटा ऑड, सबसे छोटा ऑड प्राइम नंबर कौन सा होगा, तो आप क्या नाम लेंगे, तो वो हो जाएगा आपके पास थ्री। थ्री क्या है, सबसे छोटा है, सबसे लोएस्ट है, और ये क्या है आपका प्राइम नंबर है, तो लोएस्ट प्राइम नंबर आपका होता है थ्री। ठीक है, अगर मैं आपसे बोल लूँ कि सबसे छोटा सिर्फ प्राइम नंबर, तो आपने वो यहाँ से बताया कि वो आपके पास कौन सा होता है, दो। और मैं आपसे ये बोल लूँ कि यार सबसे छोटा या फिर ऐसा प्राइम नंबर जो कि हमेशा क्या होता है, इवन होता है, वो भी क्या होता है, दो होता है। अब इसके साथ साथ मैं आपसे जो सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पर बात करने वाला हूँ, जो कि आपको even number sorry prime numbers के बारे में पता होनी चाहिए, वो क्या मैं कह सकता हूँ कि सिर्फ तीन को छोड़कर आप हर प्राइम नंबर को सिक्स एन प्लस वन के फॉर्म में लिख सकते हैं। आपके पास कोई भी प्राइम नंबर है, आप उसको हमेशा सिक्स एन प्लस वन के फॉर्म में लिख पाएंगे, यानी कि उसके साथ छः का मल्टीपल होगा और उसमें प्लस वन हो रहा होगा। ये मतलब कंडीशन है, ऐसा नहीं है कि हर सिक्स एन प्लस वन आपका एक प्राइम नंबर कहलाएगा, ऐसा नहीं है। मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि जो भी प्राइम नंबर है वो आपका हमेशा सिक्स एन प्लस वन की कंडीशन को भी सेटिस्फाई करेगा, जहां पर एन आपका क्या है, एक इंटीजर है। फॉर एन एग्जाम्पल मैं आपसे कहूँ कि थर्टी सेवन क्या है, आपका प्राइम नंबर है, तो इसको चेक करने का आपके पास एक और तरीका होना चाहिए कि भाई ये क्या सिक्स के फैक्टर में मैं किसी वैल्यू को मल्टीप्लाई करूं और उसमें प्लस वन करूं तो क्या मुझे मिलेगा। तो ऑब्वियसली आप सिक्स में एक इंटीजर यानी कि छः का मल्टीप्लाई करते हैं, उसमें एक ऐड करते हैं तो आपको थर्टी सेवन भी मिलता है। तो देखिए प्राइम नंबर्स यानी कि अभाज्य संख्याओं से ये कुछ बेसिक चीज़ें हैं जो आपको पता होनी चाहिए। अब मैं यहाँ के बाद आपसे बात करूंगा कि हम अगर ये टेस्ट करना चाहें कि कोई संख्या अभाज्य संख्या है या नहीं है, तो ऐसी कंडीशन में हमें क्या यूज़ करना पड़ेगा। तो देखिए इसके लिए बेसिक सी चीज़ मैं यहाँ पर आपसे डिस्कस करूँ तो मैं आपसे ये कह सकता हूँ कि आप सीधे सीधे कोई भी नंबर है आपके पास, सपोज कीजिए पी है जो कि आपको दिया गया है कि ये आपके पास कोई नंबर है, मैंने मान लिया कि ये प्राइम नंबर है, ठीक है, पी आपने माना है कि ये आपके पास प्राइम नंबर है। तो पहली चीज़ आपको क्या करनी होगी, मैं यहाँ पर अभी आपको समझाने के लिए कर रहा हूँ, इसकी इंपॉर्टेंस आपको तब ज़रूर पता चलेगी जब आप क्वेश्चन में अटक जाएंगे, कैलकुलेशन में आपको ये पता नहीं चलेगा कि मैं उस नंबर को किससे डिवाइड करूं या नहीं करूं, क्योंकि most of the time number systems में भी आपने देखा होगा और उसके साथ साथ आपने you know advance में भी देखा होगा, डीआई में भी कभी कभी हम अटक जाते हैं, हमें पता ही नहीं चलता है कि वो क्या नंबर हम डिवाइड कर सकते हैं किसी से या नहीं कर सकते हैं। तो वहाँ पे अभाज्य संख्याओं की इंपॉर्टेंस वाकई ही काफ़ी बढ़ जाती है।
अब देखिए यहाँ पर मैं आपसे कहूँ कि पी आपका क्या हो गया, कोई Prime Number. अब Prime Number आपको बताना है ये, तो आप क्या कीजिए कि कोई नंबर, यानी कि कोई भी नंबर मान लीजिए, सपोज मैं कोई नंबर ले लेता हूँ एक्स, आप कोई नंबर एक्स मानिए जो कि हमेशा बड़ा हो किससे, पी के अंडर रूट से। यानी कि पी का अगर मैंने रूट लिया है तो हमेशा आपके माने गए नंबर की वैल्यू इस वैल्यू से बड़ी होनी चाहिए। पहला आपको स्टेप ये करना है, मैं आपको एग्जाम्पल लेके भी इसको समझाने की कोशिश करूंगा। दूसरी कंडीशन, दूसरी कंडीशन में आप क्या कर सकते हैं, आप सभी Prime Numbers को लेंगे जो कि इस x की वैल्यू के या तो इक्वल हों या फिर इससे छोटे हों। यानी कि अगर मुझे निकालना है कि p एक Prime Number है, मैंने क्या किया, इसका स्क्वायर रूट लिया। अब इससे बड़े नंबर, यानी कि इससे बड़े नंबर, इस वैल्यू से बड़े नंबर आपने मान लिया कि वो x है, ठीक है। अब आपको क्या देखना है कि आपको ये देखना है कि ये जो वैल्यू है ये वैल्यू के इक्वल या फिर इससे जो छोटे नंबर हैं उन सभी नंबर्स को आपको निकालना होगा। सिर्फ Prime Numbers की मैंने बात की है। उसके बाद थर्ड कंडीशन आपके पास क्या आती है, तीसरी जो स्थिति है, आप क्या करेंगे कि ये जो आपने नंबर निकालने हैं या तो वो x के इक्वल हो या फिर उससे छोटे, अगर इनमें से कोई भी नंबर, इनमें से कोई भी नंबर आपके वैल्यू p को डिवाइड नहीं करता है, अगर वो p को डिवाइड नहीं करता है तो p आपका क्या हो जाएगा, एक Prime Number हो जाएगा। और इनमें से किसी भी नंबर ने अगर p को डिवाइड कर दिया तो वो नंबर क्या हो जाएगा, आपका p नॉन प्राइम हो जाएगा। तो ये मैंने आपको थ्योरी समझाने की यहाँ पर कोशिश की। अब देखिए कुछ एग्जाम्पल्स ले लेते हैं। सपोज कीजिए मैंने आपसे बोला कि 193 को चेक करना है आपको कि क्या ये Prime Number है या नहीं है। मैंने ऐसा क्यों बोला कि कभी-कभी फॉर एन एग्जाम्पल अगर मैं एक सौ तिरानवे की बात करूं, मैंने 193 डिवाइडेड बाई आपको यहाँ पर सपोज कीजिए 3 ले रखा है, तो ये तो छोटा एग्जाम्पल मैंने लिया है, आप सीधे सीधे यहाँ पर से डिवाइड करके बता सकते हैं कि यार ये 18 हो जाएगा, एक बचेगा, ये पूरा वैल्यू नहीं कटेगा। पर सपोज कीजिए यही नंबर आपका कोई बड़ी संख्या होती और नीचे आपका कोई वैल्यू होता तो वो कटेगा या नहीं कटेगा, तो पहले चेक कर सकता हूँ क्विकली कि यार ऐसा तो नहीं है कि ऊपर जो आपका नंबर है ये कहीं Prime Number तो नहीं है। मैं फालतू में वहाँ पर लगा रहूँ, काफ़ी देर तक डिवाइड करता रहूँ, मुझे पता ही ना चले कि भाई किसी से डिवाइड भी होगा या नहीं होगा। तो मैं पहले कोशिश कर लूँगा क्विकली एक ग्लांस मार के, एक नज़र मार के कि क्या ये नंबर मेरा अभाज्य संख्या तो नहीं है। तो मैंने आपसे बोला कि आपके पास यहाँ पर क्या है, एक प्राइम कोई भी नंबर है, अब मुझे चेक करना है कि क्या ये प्राइम है या नहीं है। अब देखिए मैंने आपसे क्या कहा था, आप इस 193 वैल्यू का क्या ले लीजिए, रूट ले लीजिए। उसके बाद आपको ऐसा नंबर लेना है जो कि इससे बड़ा हो और होल नंबर हो। तो देखिए आपको पता है कि 14 का जो स्क्वायर होता है वो हमेशा क्या होता है, 196 होता है, होता है या नहीं होता है। अगर मैं आपसे बोलूं कि यहाँ पर जो वैल्यू है वो ऑब्वियसली आपकी क्या आने वाली थी, 14 से छोटी आने वाली थी। अगर ये 14 से छोटे आने वाली थी, मेरे को एक होल नंबर लेना है, तो मैंने वो नंबर मान लिया यहाँ पर क्या, 14, जो कि इससे क्या होगा, बड़ा होगा, ठीक है, नियरेस्ट मैंने होल नंबर मान लिया।
अब देखिए चौदह के मुझे प्राइम फैक्टर करने हैं तो कैसे कर सकता हूँ? चौदह है तो आपका खुद में क्या है, प्राइम नंबर नहीं है, उसके साथ आपके Prime Numbers क्या हो जाएंगे, दो हो जाएगा, तीन होगा, पाँच होगा, सात होगा, उसके बाद क्या होगा, ग्यारह होगा और तेरह होगा। तो चौदह से छोटे आपने सभी Prime Numbers यानी कि अभाज्य संख्या यहाँ पर लिख ली। अब देखिए इस वाले नंबर को चौदह से डिवाइड करना या फिर इस वाले नंबर को इन सभी नंबर से डिवाइड करना ज़्यादा आसान है। तो क्विकली मैं यहाँ पर देख लूँगा कि क्या ये एक सौ तिरानवे यानी कि 193 जो आपने नंबर लिया था, मैं इसको जब इन सभी नंबर से इंडिविजुअली एक बार देखता हूँ कि क्या ये इनसे डिवाइड होते हैं या नहीं होते हैं। अगर हो जाएंगे, अगर कोई भी नंबर इसको डिवाइड कर देगा तो ये वैल्यू आपकी क्या हो जाएगी, नॉन प्राइम हो जाएगी, यानी कि ये आपका क्या होगा, प्राइम नंबर नहीं होगा। लेकिन अगर ये जो आपको नंबर दिए गए हैं इनमें से किसी ने भी इसको डिवाइड नहीं किया तो 193 आपका क्या कहलाएगा, प्राइम नंबर कहलाएगा। तो दो से करूंगा, दो से भी नहीं कटेगा, तीन से हमने अभी चेक किया नहीं कटेगा, पाँच से भी नहीं कटेगा क्योंकि पाँच की जो डिविजिबिलिटी रूल होता है वो लास्ट में या तो ज़ीरो मांगता है या वो पाँच मांगता है। सात से करूंगा तो चौदह हो गया, उसके बाद पाँच बटा तो वो भी नहीं कटा, ग्यारह से ग्यारह से भी नहीं कटता है, तेरह से भी नहीं कटता है। तो यहाँ पर जितने भी आपके चौदह से कम वैल्यू के Prime Numbers यानी कि अभाज्य संख्याएं थी उनमें से किसी ने भी इसको डिवाइड नहीं किया, इसलिए इसे मैं यहाँ से कह सकता हूँ कि भाई 193 आपका क्या होगा, एक प्राइम नंबर कहलाएगा। अब देखिए लास्ट एग्जाम्पल मैं आपको यहाँ से एक और लेकर बताता हूँ। सपोज कीजिए मैंने यहाँ से लिया आपके साथ 213, ठीक है, मैंने यहाँ पर आपसे बोला 213। अब आपको क्या करना है, 213 का क्विकली आपको कोशिश करना है कि अगर मैं 213 का रूट लेता हूँ तो मुझे क्या करना है, उसके बाद मुझे कोई इसका नियरेस्ट वैल्यू देखना है। नियरेस्ट वैल्यू जो कि इससे बड़ा हो तो वो क्या होता है, वो आप 25 ले सकते हैं। 25 का स्क्वायर आपका क्या होता है, 625 होता है, चौथी पच्चीस नहीं 15। आप 15 लेते हैं तो 15 क्या होता है आपका 225 होता है, तो ऑब्वियसली ये वैल्यू किससे बड़ी है, इस वैल्यू से बड़ी है। अब देखिए 15 से छोटे आप Prime Numbers क्या लेंगे, 2, 3, 5, 7, 11, 13, ठीक है, ये आपके Prime Numbers हो गए। अब इन्हें कट करके देखिए, 2 से कट जाएगा, नहीं कटेगा, 3 को भी छोड़ दीजिए थोड़ी देर के लिए, 5 से कट जाएगा, नहीं कटेगा, 7 से भी नहीं कटेगा, 11 से भी नहीं कटेगा और 13 से भी नहीं कटेगा। लेकिन ये नंबर क्या है आपका, 3 से डिवाइड है, देखिए ये 7 जाएगा और 71 आएगा। तो यानी कि अगर कोई भी प्राइम नंबर आपका इस वैल्यू से छोटा इसे अगर डिवाइड कर देगा तो आपका ये वैल्यू क्या हो जाएगा, नॉन प्राइम हो जाएगा, क्योंकि इसके छोटी वैल्यू से नियरेस्ट होल नंबर से जो आपने छोटे Prime Numbers लिए उनमें से एक वैल्यू 3 ने इसे डिवाइड कर दिया और इस वजह से आपको पता चल गया कि भाई 213 मेरा प्राइम नंबर नहीं होगा। फिर आप यहाँ से क्या कर सकते हैं कि आप ये बोल सकते हैं कि 213 213 जो है उसमें तीन का अगर मैं डिवाइड करूँगा तो वैल्यू कट जाएगी और मुझे 71 दे देगी। तो देखिए इसकी इंपॉर्टेंस अब मैं आपको बताऊं तो यही हुई कि अगर सपोज़ कीजिए आपको कहीं 213, मैंने फॉर एन एग्जांपल आपसे बोला है, कहीं 213 मिला, आपको उसको डिवाइड करना है सात से। आप ऐसे तो करके देख सकते हैं क्योंकि छोटा वैल्यू है, आप क्विकली यहाँ से देख सकते हैं। सपोज़ कीजिए यहाँ पर तीन चार वैल्यू का कोई नंबर लिखा हो तो उस कंडीशन में आप क्या है इसके फैक्टर्स निकाल सकते हैं। और अगर आप फैक्टर्स निकाल सकते हैं तो एवरेज और नंबर सिस्टम, उसके बाद एडवांस और you know अर्थमेटिक के अंदर भी काफ़ी सारे क्वेश्चंस आपके इजीली कैलकुलेशन में आ जाते हैं। तो देखिए ध्यान रखेंगे इन्हीं छोटी छोटी चीज़ों का। तो इस सेशन में मैंने आपसे डिस्कस किया कि हम किसी नंबर के बारे में ये पता कर सकते हैं कि वो अभाज्य है या नहीं है। ये हमारा डिस्कशन था। आई होप ये सेशन आपको पसंद आया होगा। तो ऐसे ही छोटी छोटी चीज़ें मैं आपके साथ लेकर आऊँगा। सेशन अगर आपको पसंद आता है तो आप अपना लाइक ज़रूर दें, शेयर करें इस वीडियो को और चैनल को SBSCRIBE करें। आप Telegram चैनल को भी फॉलो कर सकते हैं जहाँ पर regular videos and special classes के लिंक्स आपको प्रोवाइड होते हैं। आप Unacademy ssc की इंस्टाग्राम पेज को भी फॉलो कर सकते हैं जहाँ पर मैं आपके लिए पोस्ट काफ़ी सारी डालता रहता हूँ। तो हम फिर से मिलेंगे नेक्स्ट पार्ट में एक नए टॉपिक के साथ। अपना ख्याल रखिए। Take care, bye bye.